हेलो वरीन अगवा फिर से आप सभी के अगने वीड़ों में स्वागत करता हूँ और आज आप सभी के लिए मैं कुछ और गुद नियूस लेकर आ चुका हूँ अगर आप UPI payments वगरा करते हैं तो UPI payments से कितना कुछ आसान हो गया यह सभी तो आपको पताई होगा देखिए आज कर टाइम में अगर आप कहीं पर जाते हैं आपके pocket में wallet नहीं है cash नहीं है उस condition बस आपके पास में एक phone है तो उसके थूरू आप किसी को भी payment कर सकते हैं यानि आपको lunch करना है तो lunch के लिए आप payment कर सकते हैं आपको घर ले जाने के लिए सबजी चाहिए तो सबजी वाले को आप payment कर सकते हैं क्योंकि payment accept करने के लिए हर किसी के पास में आज एक QR code लगा होता है और आप उस QR code को scan करके अपने UPI के माध्यम से उनको payment कर पाते हैं त तो आप अपना UPI ID उनको दे देते थे और वो जो है आपके UPI ID पर payment कर देता था तो उस तरह से तो payment आज भी आप ले सकते हो लेकिन इसके अलावा एक और नीव option यहाँ पर आ चुका है यानि आप UPI ID पर cash deposit भी कर सकते हो ATM में जाकर अभी तक की बात करने तो आपके खाते म आप अपना UPI ID पर भी payment accept कर सकते हैं यानि आप जिस bank के UPI ID पर payment add करने वाले है ATM मशीन से उस UPI ID पर जो भी primary bank account होगा उसमें वो पैसा add हो जाएगा second changes की बात कर ले तो tax payment भी आप कर सकते हैं UPI के जरीए तो UPI के जरीए पहले के जो limit से एक लाग रुपे थी लेकिन अब इसे बढ़ा कर पांच लाग रुपे कर दिया है यानि आप tax payment जहें पांच लाग रुपे तक अपने UPI ID के थूप कर सकते हैं third new changes की बात कर ले तो वो ये है कि आप अपने ही UPI ID को किसी और को भी यूज़ करने के लिए दे सकते हैं यानि अपने family member में किसी को भी अपने UPI ID को यूज़ करने का permission दे सकते हैं देखिए अभी तक के process की बात कर ले तो आपके bank खाते में एक mobile number link होता है और वो mobile number आप जि आपका वो number नहीं है तब तब वो अपने device में UPI application को यूज़ नहीं कर सकता है यानि आपके खाते से payment नहीं कर सकता है लेकिन new rules के according अगर आप किसी को permission देते हैं और इस condition में वो person भी जो है आपके account के through ही payment कर सकता है हाँ इसमें आपको कुछ limit भी दिया जाएगा जैसे कि मा UPI application को download कर दिया और अपने ही UPI number के through उसमें login बगरा कर दिया है क्योंकि आपने permission दे रखा उसको use करने का तो आप जो है उसके लिए limit set कर सकते हैं यानि एक बार में कितनी transaction होनी चाहिए maximum कितनी transaction होनी चाहिए यह सारा limit आप खुद से set कर सकते हैं तो एक उस new feature आपको बहु टॉपिक के साथ तब तक के लिए जय हिंद बंदे मातरम